उसकी महबबत में एक अलग नशा है मालिक की भगती में एक अलोकिक पावर है जो उस पावर को ले लेता है वो उस पावर हाउस से जुड़ता है और वो पावर हाउस है खुशियों का वो पावर हाउस है आनन्द का वो पावर हाउस है लज्जत का बहारों का वो पावर हाउस है ऐसी इंजॉय करने वाली लाइफ का जिसकी इंजॉयमेंट जिसकी खुशियों का कभी अंत होता ही नहीं वो बढ़ती ही चली जाती है दिन दुगनी रात चौगनी की रफ़तार में क्या आप नहीं चाते कि आपके जिंदगी में खुशिया हो क्या आप नहीं चाते कि आप हमेशा तंदरुस्त रही क्या आप नहीं चाते आपके दिल और दिमाग में पीस हो शान्ती हो क्या आप नहीं चाते कि आप वो इंजॉय का हिस्सा क बने जो बेशुमार है जो बढ़ती ही चली जाती है हाँ हर कुई चाहता है तो गवराइए मत कोई धर्म नहीं बदलना कोई पैसा आपने नहीं देना कोई कपड़े नहीं बदलने कोई देश या नागरिक्ता नहीं बदलने अपनी फैमिली में रहो अकेले रहो आपकी मर्जी जैसा मर्जी पहनो जिस मर्जी धर्म में रहो आपकी मर्जी लेकिन वो एक मैथड है वो एक युक्ती है जिसे गुरु मंत्रा, कल्मा मैथड व मेडिटेशन कहा जाता है उसे अपना लो उस पे चलो हम आपको गरंटी देते हैं आपके तमाम गम, दुख, दर्द, चिंताएं पंक लगा के उड़ जाएंगी सच्चा मौक्ष मुक्ती आप हासिल करेंगे और सच्चा मौक्ष होता है जीते जी गम, दुख, दर्द, चिंता बिमारियों से मुक्ती और मरनों परांत आवा गमन से मुक्ती तो शास्त नाम जी दाता रहबर ने जो बात बताई है जो तरीका समझाया है जरा उससे जुड़की तो देखिए हंडर्ड परसेंट आपका फाइदा होगा